महाजेलीफिश जेलिफ़िश एक रहस्यमय और आकर्षक समुद्री जीव है, जो समुद्र के गहराई में पाया जाता है। ये जलचर प्राणियों में सबसे पुराने और सरलतम जीवित पदार्थों में से एक है। इनकी बातें बड़े पूरे समुद्र तटों तक फैल जाती हैं और इन्हें उनकी विशेष आकृति और त्वचा के लिए पहचाना जा सकता है। जेलिफ़िश का शरीर थोड़ा इधर-उधर हिलता रहता है और इसमें अनेक रंगों की चमकीली परतें होती हैं। इनका शरीर सिलिका और प्रोटीन से बना होता है और ये अपने आकार और रंग को बदल सकते हैं। जेलिफ़िश के पास न केवल देखने बल्कि महसूस करने और एहसास करने की क्षमता भी होती है। जेलिफ़िश की कुछ प्रजातियों में ऊर्जा उत्पादन के लिए सूर्य की रोशनी का सहारा लिया जाता है। ये जीव अपनी त्वचा में समाहित किए गए विशेष कोशिकाओं की मदद से सूर्य की किरणों को बिजली में बदल सकते हैं। जेलिफ़िश की विविधता के कारण इनके बारे में और भी कई रोचक तथ्य हैं, जो इस प्राकृतिक जीव को अद्भुत बनाते हैं। अब यदि आप दस हजार शब्दों में जेलिफ़िश के बारे में जानकारी चाहते हैं तो निम्नलिखित विषयों पर जानकारी मिल सकती है। जेलिफ़िश के प्रकार और प्रजातियां, जेलिफ़िश का शारीरिक वर्णन, जेलिफ़िश का जीवन चक्र और व्यवहार, जेलिफ़िश के संरक्षण और महत्व, जेलिफ़िश और मानव संबंध, जेलिफ़िश की विशेषताएं और उनकी महत्ता, जेलिफ़िश की शिक्षा और विज्ञान में योगदान, जेलिफ़िश से जुड़ी रोचक कथाएं और कहानियां, जेलिफ़िश की शोध और नवीनतम खोज। जेलिफ़िश एक प्रकार का समुद्री जीव होता है जिसे क्वेला भी कहा जाता है। ये जल में तैरते हैं और उनका शरीर गोलाकार या धारावाही आकार का होता है। जेलिफ़िश के शरीर में जेली की तरह एक गैल्टिनी सफेद पदार्थ होता है जो उन्हें ट्रांसपेरेंट बनाता है। जेलिफ़िश की सबसे विशिष्ट विशेषता यह होती है कि उनमें कोई हड्डी नहीं होती और वे अपने माध्यम से ही तैरते रहते हैं। इसके बावजूद कुछ प्रकार के जेलिफ़िश में स्केलेटन जैसा संरचन होता है जो उनके शरीर को सहारा देता है। जेलिफ़िश अलग-अलग आकार और रंगों में पाए जाते हैं और इनका आकार छोटा से लंबा बड़ा हो सकता है। ये अक्सर समुद्री जल में ही रहते हैं, लेकिन कुछ प्रकार के जेलिफ़िश को स्विमिंग जेलिफ़िश कहा जाता है जो डीप सी तक जा सकते हैं। जेलिफ़िश का आहार अक्सर छोटे समुद्री जीवों जैसे कि प्लैंकटन, फिशलेट्स और क्रिल होते हैं, जो कि पानी में मौजूद होते हैं। कुछ प्रकार के जेलिफ़िश जानलेवा होते हैं, जबकि कुछ जनसंख्या में बड़ी होती है और समुद्री जीवों के लिए खतरा पैदा कर सकती हैं।
इनकी विशिष्टता के कारण जेलिफ़िश को समुद्री जीवों का महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है और इनका अध्ययन वैज्ञानिकों के लिए महत्वपूर्ण है। जेलिफ़िश जेलिफ़िश समुद्र में पाई जाने वाली जीवों में से एक है। ये सॉफ्ट बॉडी जीव होते हैं और उनका शरीर जेली की तरह होता है, जिसे देखने में त्रासदी नहीं होती है। जेलिफ़िश का शरीर जेली के जैसा होता है, जिसमें पानी और प्रोटीन से बनी बहुत सी छोटी थैलियां होती है। जेलिफ़िश सामान्यतः समुद्रों में पाई जाती है, लेकिन कुछ प्रजातियां मीठे पानी के साथ तालाबों और नदियों में भी पाई जा सकती हैं। इनकी खासियत यह है कि ये अपने आप को आगे पीछे कर सकती हैं, लेकिन खुद से नहीं बढ़ सकती हैं। ये खास तरह के ऊर्जा के ढेर को निगल सकती हैं, जिससे उन्हें समुद्र में तैरने के लिए शक्ति मिलती है। जेलिफ़िश का शरीर पानी में तैरते समय अपनी रोशनी की चमक से खूबसूरत लगता है। इनकी रोशनी की वजह से समुद्री जीवों के लिए जेलिफ़िश अक्सर एक प्रकार का खाना बन जाती है। जेलिफ़िश में कुछ प्रजातियां जहरीली होती हैं, जिनका जहर इंसानों के लिए खतरनाक हो सकता है। इसके अलावा कुछ जेलिफ़िश अगर छू जाएं तो वे छूने वाले को जहर डाल सकती हैं। जेलिफ़िश समुद्री जीवों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इनका शरीर समुद्री जीवों के लिए भोजन के स्रोत के रूप में काम करता है और इन्हें संतुलित रखने में मदद करता है। जेलिफ़िश के बारे में यह जानकारी सामान्य रूप से लोगों को पता होती है, लेकिन इनके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए समुद्री जीव विज्ञान या जीव विज्ञान के क्षेत्र में अध्ययन किया जा सकता है।